Friends, I am Nidhi Pundir and today I am going to teach you class 5th maths chapter number 1 and the topic is why don't we start a new fish drying factory. Okay, इस टॉपिक पे आपके टू थ्री जो आपकी टेबल थी वो हमने सॉल्व करी थी। फर्स्ट टेबल हमने ये वाली सॉल्व करी थी, देन ये वाली टेबल आपकी आई थी। ओके, इसके बाद आपकी लास्ट जो टेबल है वो ये वाली है, आज हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ तक हमने देखा था कि सिक्स थाउजेंड जब केजी उनका जो उन्होंने ड्राई फिश का था उनका रेट, उनको कितना बेनिफिट हो रहा था, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का पर मंथ बेनिफिट हो रहा था, ठीक है। आगे देखते हैं, they all are they they are all very happy with this plan. The, the, the group can make profits and each woman can get a salary for the work she does. अब सब खुश थे क्योंकि उनको क्या मिल रहा था, बहुत ज़्यादा वो उनको प्रॉफिट हो रहा था, है ना, उनको पैसे मिल रहे थे एक्स्ट्रा। अब झांसी कहती है I found that for six thousand K G fish we would need fifteen hundred K G salt every month. अब वो कह रही है, झांसी बोलती है कि मैं, अ, मैंने ये पाया है कि सिक्स थाउजेंड के जी फ़िश के लिए हमें क्या चाहिए होगा, अब हमें फिफ्टीन हंड्रेड सॉल्ट भी चाहिए होता है, क्योंकि सॉल्ट से ही क्या होती है, ड्राइनेस आती है, ड्राई करते हैं, है ना, सॉल्ट लगाते हैं उस पर। तो its price is rupees two पर के जी। वो कह रही है कि प्राइस कितना है सॉल्ट का, टू वन के जी कितने का है, टू रुपीज़ का है, लेना कितना है उन्होंने, फिफ्टीन हंड्रेड। अब वो मंथली का कॉस्ट निकाल रहे हैं बाकी चीज़ों का, तो सॉल्ट का कितना पड़ जाएगा उनको मंथली, अगर आपका वन के जी जो सॉल्ट है टू रुपीज़ का है तो फिफ्टीन हंड्रेड जो सॉल्ट होगा कितने का आएगा, थ्री थाउजेंड रुपीज़ का आएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे। सेकंड है इसका पैकिंग, वो कह रहे हैं पैकिंग का और जो बस का हमारा चार्जेस पड़ेगा वो पड़ेगा थ्री थाउजेंड रुपीज़। ओके, अब टोटल बताने उनको, तो टोटल आपके लग कितने रहे हैं, so the total monthly cost of drying and selling the fish कितने रुपीज़ आ गए टोटल, थ्री थाउजेंड आपका सॉल्ट के आ रहे हैं, पैकिंग और बस चार्जेस भी थ्री थाउजेंड है, तो टोटल कितने हो गए आपके, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ हो गए, ठीक है। अब वो कह रही है Fazila, that sounds very good. Our calculation tell us that every month our bank will earn rupees forty four thousand. वो कह रही है ये तो बहुत अच्छी बात है कि हमें सिक्स थाउजेंड रुपीज़ मिल रहे हैं, उससे क्या सिक्स थाउजेंड रुपीज़ हमारा टोटल आ रहा है। उन्होंने उसने अब हिसाब लगाया, उसने कहा कि जो कैलकुलेशन है वो हमें बता रही है कि हमें हर महीने कितने मिलेंगे जो हमने बैंक बनाया है, फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ हमारे क्या होंगे, अर्निंग हो जाएगी। अब वो कह रहे हैं, अब क्वेश्चन ये है check to see if you also get the same answer. अब वो कह रहे हैं आप भी बताओ क्या आपको भी जो आपने कैलकुलेशन अभी तक करी है आपको भी क्या इतनी ही अर्निंग हो रही है कि नहीं हो रही है। तो हमने देखा कि पहले हमारे जो सिक्स थाउजेंड हमने जो, अ, फिश सेल करी थी ड्राई फिश, उसमें हमें कितना अर्निंग हो रहा था, फिफ्टी थाउजेंड का, जो हमने पहले भी निकाला था। यहाँ पे हमें फिफ्टी थाउजेंड की अर्निंग हो रही थी। ओके, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आ रहे थे और उसमें से क्या थे हमारे सिक्स थाउजेंड हमारे और किस चीज़ में लग गए, हमारे लग गए सॉल्ट में, पैकिंग, बस चार्जेस में सिक्स थाउजेंड रुपीज़ लग गए। तो हमें फाइनली मिले कितने रुपये, फिफ्टी थाउजेंड में से हमने अगर सिक्स थाउजेंड माइनस कर दिए तो हमारा आंसर आया फोर्टी फोर थाउजेंड, यानी कि हमें कितना आंसर मिल गया, हमें मिला है प्रॉफिट फोर्टी फोर फोर्टी फोर थाउज़ेंड, यानी कि हमें कितना फाइनली जो हमारा आंसर आया, हमें कितने रुपीज़ का बेनिफिट हो गया, फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का बेनिफिट उनको हो गया जो उन्होंने बैंक बनाया। तो हमारे यहाँ पे एक पूरी एक स्टोरी थी जिसमें बहुत सारे आपके क्वेश्चंस थे। ये पूरी उन्होंने एक स्टोरी टाइप की बनाई थी, इसमें आपके क्या थे, साथ ही साथ स्टोरी के साथ साथ क्वेश्चंस भी थे, वर्ड प्रॉब्लम्स थी, ठीक है ना। तो आप भी अपनी बुक में, अपनी नोटबुक में साथ के साथ के साथ आपको सॉल्व करना है, अपना कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंड करना है। Okay, thank you.